हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का ViBhanu Life में। आज की इस video में हम आपको ब्लैक फंगस से बचने के उपाय बताएंगे। कोरोना संकट के बीच mucormycosis यानी ब्लैक फंगस पूरे देश में चिंता का विषय बना हुआ है। कोरोना के साथ ब्लैक फंगस का संक्रमण लोगों के डर को और बढ़ा रहा है। ब्लैक फंगस देश के अलग-अलग हिस्सों में बहुत तेजी से फैल रहा है। आमतौर पर जिन कोविड मरीजों को ज़्यादा स्टेरॉयड दी गई, जो लंबे समय से अस्पताल में भर्ती थे, ऑक्सीजन मास्क या वेंटिलेटर के ज़रिए ऑक्सीजन सपोर्ट पर थे, खराब हाइजीन के कारण या डायबिटीज़ जैसी अन्य बीमारियों से जूझ रहे लोगों को ब्लैक फंगस का ज़्यादा खतरा रहता है। अगर इस ब्लैक फंगस का सही समय पर इलाज ना किया जाए तो ये घातक साबित हो सकता है। इम्यून सिस्टम एक्सपर्ट के अनुसार ये उन लोगों में आसानी से फैल रहा है जो पहले से किसी न किसी बीमारी से जूझ रहे हैं और जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है। इसके अलावा कोविड दवाइयाँ डायबिटिक और नॉन डायबिटिक दोनों ही मरीजों में ब्लड में शुगर के लेवल को बढ़ा सकती है, जो फंगल के बढ़ने का मुख्य कारण माना जाता है। ऐसे में कुछ घरेलू टिप्स अपनाकर इस ब्लैक फंगस के खतरे को कम किया जा सकता है। डेंटिस्ट के अनुसार कुछ ऐसे दंत स्वच्छता नियम हैं जिनका पालन करके ब्लैक फंगस के साथ-साथ अन्य वायरल फंगल इंफेक्शन के खतरे को कम कर सकते हैं। डायबिटीज स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक ब्लैक फंगस का खतरा कोरोना से ठीक होने वाले के साथ-साथ अन्य लोगों में देखने को मिल रहा है। अनियंत्रित डायबिटीज, स्टेरॉयड की वजह से कमज़ोर इम्यूनिटी, लंबे समय तक आईसीयू या अस्पताल में दाखिल रहने वाले, किसी अन्य बीमारी से जूझ रहे वोरिकोनाजोल थेरेपी जैसे मामलों में ब्लैक फंगस का खतरा काफ़ी बढ़ रहा है। सड़ा हुआ खाना एक्सपर्ट के मुताबिक ब्लैक फंगस सभी जगह हो सकता है। सड़ा हुआ खाना और एयर कंडीशनर के ड्रिप पैन आदि कहीं से भी ब्लैक फंगस फैल सकता है। दूषित हवा या इसमें फैले संक्रमित कणों के संपर्क में आने से कोई व्यक्ति फंगल और वायरल इन्फेक्शन का शिकार हो सकता है। स्किन पर चोट लगने से भी ब्लैक फंगस फैल सकता है। जीभ का रंग लोगों में ब्लैक फंगस के कई तरह के लक्षण पाए जा रहे हैं। इनमें मुख्य रूप से जीभ का रंग बदलना, मसूड़ों में सूजन, आंखों में लालपन, दर्द, बुखार, सिर दर्द, खांसी, सांस में तकलीफ, तेज दर्द, उल्टी में खून, बंद नाक या चेहरे पर सूजन आदि इसके लक्षणों में शामिल हैं। आइए जानते हैं उन टिप्स के बारे में जो ब्लैक फंगस के खतरे को कम कर सकते हैं। कई बार ब्रश करें। एक्सपर्ट के मुताबिक कोविड से ठीक होने के बाद स्टेरॉयड और अन्य दवाओं का सेवन मुंह में बैक्टीरिया और फंगस के बढ़ने की क्षमता को बढ़ाता है। ये साइनस, फेफड़े और ब्रेन से जुड़ी समस्याएं भी पैदा कर सकता है। दिन में दो से तीन बार ब्रश करें। इसके अलावा गरारे या एंटी फंगल माउथ स्प्रे का इस्तेमाल कर मुंह की सफाई पर ध्यान देने से ब्लैक फंगस के खतरे से बचा जा सकता है। टूथब्रश बदल दें।
covid-19 के ठीक होने के बाद मरीजों को किसी भी अन्य वायरल या फंगल इंफेक्शन के खतरे से बचने के लिए मुंह की साफ सफाई और स्वच्छता बनाए रखना आवश्यक है। मरीजों को सलाह दी जाती है कि एक बार निगेटिव टेस्ट होने के बाद अपने टूथब्रश बदल दें, साथ ही नियमित रूप से अपना मुंह और चेहरे की साफ सफाई पर ध्यान दें। ब्रश को साफ करें। एक्सपर्ट के अनुसार कोरोना से ठीक हुए मरीजों को अपना ब्रश दूसरों से अलग रखना चाहिए। ब्रश और टंग क्लीनर को नियमित रूप से एंटीसेप्टिक माउथवॉश से साफ करने की सलाह दी जाती है। रिकवरी के बाद भी अगर इसके लक्षण दिखे तो अनदेखा ना करें, तुरंत डॉक्टर से इलाज कराएं। ब्लैक फंगस के पहचान और इलाज। साइनस, नाक का बहना, नोज ब्लॉकेज, नाक के अंदर पपड़ी पड़ना, फेस के एक तरफ सूजन होना, स्टूल में खून, पेट दर्द और डायरिया समेत बुखार और आंख के नीचे काले धब्बे ब्लैक फंगस के लक्षण हैं। शुरुआती दौर में ही इसे पहचान लिया गया तो आसानी से इसका इलाज संभव है, लेकिन देरी होने पर ये बीमारी छियालीस से पंचानवे फीसदी तक घातक हो सकती है। जिस अंग पर ब्लैक फंगस संक्रमित है उसे ऑपरेट कर हटाना मजबूरी बन जाती है। वहीं कई मामलों में मौत से बचा पाना भी नामुमकिन हो जाता है। एक्सपर्ट कहते हैं कि इसकी वजह ऑक्सीजन सिलेंडर का गलत इस्तेमाल है। ये ज़्यादा इसलिए बढ़ने लगा है क्योंकि मुश्किल घड़ी में अनट्रेंड लोगों ने खुद ही ऑक्सीजन का इस्तेमाल शुरू कर दिया है और बुखार आते ही बिना डॉक्टर की सलाह के स्टेरॉयड खाने लगे। ब्लैक फंगस का प्रभाव ब्रेन, आंख और चेहरे पर काफ़ी घातक होता है। देखा गया है कि कोरोना से निजात मिलने के दो सप्ताह बाद रोगियों को ब्लैक फंगस की वजह से अस्पताल आना पड़ा है। एक्सपर्ट कहते हैं कि कोरोना से बीमार रोगी को स्टेरॉयड लेने की वजह से बीटाडीन का गार्गल, ऑक्सीजन लेने की वजह से स्टीम का सेवन, नेजल प्रोंग्स का बदलना और शुगर कंट्रोल रखना ब्लैक फंगस से बचने के ज़रूरी उपाय हैं। वैसे कुछ घरेलू नुस्खे भी हैं जो ब्लैक फंगस से बचाव के लिए काफ़ी असरदार हैं और आयुर्वेद इसे बेहद कारगर मानता है। आयुर्वेद के मुताबिक दो चुटकी हल्दी, एक चुटकी काली मिर्च, लौंग, पीपर और दालचीनी के सेवन से इम्यूनिटी पावर बढ़ता है और शरीर पर ऐसे संक्रमण का खतरा कम हो जाता है। फ्रेंड्स, आप यदि स्वस्थ रहना चाहते हैं तो इस वीडियो में दी गई जानकारी को अपनाएं। इसके बाद भी अगर आपको कोई परेशानी लग रही हो तो अपने चिकित्सक से संपर्क करें। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, comment करें, share करें और हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you, bye bye.